Hello, good morning friends, आज मैं आप लोगों को Drawing सिखाने वाला हूँ। ओके, अगर आप बिगिनर है, एकदम बिल्कुल Drawing नहीं आता है, तो मेरे साथ साथ आज Draw करना, ठीक है। जिस ऑब्जेक्ट को भी बनाएंगे बहुत एक्यूरेट बनाएंगे और आपको उस प्रोसेस को फॉलो करना है और मेरे साथ साथ बनाना है, ठीक है। आप चाहें तो मुझे Instagram में फिर भेज भी सकते हैं, मैं करेक्शन भी करूँगा। ओके, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं ले रहा हूँ जेरोक्स पेपर। सबसे पहले इसको मैं फिक्स कर लेता हूँ और जो भी मेरे चैनल पे नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, ओके, और बेल आइकन को हिट कर देना, बाकी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा फिर आपको। तो आप एवरीडे मेरे साथ Drawing सीख सकते हैं। सुबह साढ़े नौ से दस के बीच में वीडियो अपलोड करता हूँ। बहुत इजी फॉर्म में मैं बताऊंगा, जिस चीज़ को भी बताऊंगा, क्योंकि Basic Drawing सीखेंगे हम लोग, Basic चीज़ों को बनाना सीखेंगे। आपको चाहिए होगा एक स्केल, ठीक है, एक कोई सा भी पेंसिल ले लो आप, नॉर्मल पेंसिल या शेडिंग पेंसिल जो भी आप ले सकते हैं। तो मैं लेता हूँ डोम्स वाला पेंसिल, ओके। लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि जब आप Drawing शुरू कर रहे हैं ना, तो पहले वैसे चीज़ों को बनाएं जो स्ट्रेट लाइन के साथ बनता हो, तो धीरे-धीरे आपका हाथ खुलेगा, है ना, और आप किसी चीज़ को, अ, प्रोपोर्शन लेना सीखोगे। थोड़ा सा लाइन वगैरह जो है वो स्ट्रांग हो जाएगा आपका, स्ट्रेट लाइन जो है वो स्ट्रांग हो जाएगा। ओके, तो लास्ट टाइम मैंने आपको बुक बनाने का सिखाया था कि आप तीनों एंगल से कैसे बना सकते हैं, ठीक है। आज जो बनाने वाले हैं हम लोग, सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पे खड़ा करता हूँ, तीन जगह पे मैं आपको खड़ा करता हूँ कि आप आज जो हम लोग बनाएंगे उसको देखने के लिए आप फ्रंट से देखेंगे तो क्या दिखेगा, साइड से देखेंगे तो क्या दिखेगा, और लेफ्ट साइड से देखेंगे तो क्या दिखेगा। पहले आपका खड़ा होना यहाँ पे ज़रूरी है। पेंटिंग हम लोग वही बनाते हैं जो हम देखते हैं, ठीक है, इसलिए एक फिगर का होना ज़रूरी है एग्जाम्पल के लिए। तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, देखो बहुत मज़ा आने वाला है, बस स्किप मत करना है। यहाँ पे तीनों पे आप ही हो खड़े, ठीक है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्ट है जिसको हम लोग बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको ले लेना है ट्रायंगल।
अगर आप टीचर हैं या आप अगर स्टूडेंट हैं, अगर आप टीचर हैं तो आपको सिखाने का आइडिया लग जाएगा, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको बनाने का आइडिया लग जाएगा। ठीक है, आप सेम इसी प्रोसेस से मेरे साथ बनाओ। पहले लेते हैं यहाँ पे इसी तरह एक और ट्राइंगल, इस बार क्या जाएगा, ये इधर जाएगा। आप लोगों को लग रहा होगा कि भाई क्या बना रहा है, बस इसके बाद मैं बताने वाला हूँ, ठीक है, लेकिन मैं जितना कर रहा हूँ बस आप उतना बना के रखो। और इसको यहाँ से लेते हैं, ठीक है, एक लाइन और लेते हैं। चलो ओके, वो लाइन लेने से पहले बता देता हूँ, आज हम लोग बना रहे हैं टेबल। ठीक है, Basic Drawing के लिए टेबल, चेयर, ये सब बहुत ज़रूरी है सीखना, जानना। और सिर्फ एक एंगल से नहीं, सिर्फ फ्रंट से नहीं, बल्कि तीनों एंगल से सीखना ज़रूरी होता है कि जब आप फ्रंट से देखते हैं तो क्या दिखता है, जब आप राइट साइड से देखते हैं तो क्या दिखता है, और जब आप लेफ्ट साइड से देखते हैं उसी टेबल को तो क्या दिखता है। अभी तीनों मैं बना के दिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो ये ट्राइंगल है, आपको क्या करना है, इसको सामने से कट करना है, बिल्कुल बिल्कुल सामने से कट करना है। ये यहाँ से कट कर दिया, अब पीछे का कोई काम नहीं है, इसका कोई काम नहीं है, ठीक है। टेबल में क्या होता है, इसका जो मोटाई है ना प्लाई का, आप एक बार इसको ले लो। अब इसका थोड़ा सा ये इधर मोटा हो गया, बिल्कुल आप लोग मेरे साथ में बनाना, अगर आपको Drawing में दिक्कत है तो आप लोग बिल्कुल साथ में बना सकते हैं। Basic Drawing है और इन सब Drawing से ही आपका जो फाउंडेशन है वो मजबूत होगा और आप अच्छा Draw करना सीखेंगे। अब क्या करना है, यहाँ पर एक लाइन ले लेना है, ठीक है, और यहाँ पर लेना है इसका पैर। ये हम लोग बना रहे हैं फ्रंट वाला टेबल। टेबल को जब हम सामने से देखते हैं तो हमको इस तरह से दिखता है। ये पैर भी थोड़ा मोटा हो गया, ओके। बहुत सिंपल फॉर्म में ये हमारा एक टेबल बनके तैयार है। अब देखो, आप कहोगे कि पीछे वाला पैर क्यों नहीं दिख रहा है। पीछे वाला पैर इसलिए नहीं दिख रहा कि आप पलाई को देख रहे हैं, कहीं ना कहीं आपका जो आई लेवल है वो ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे आया है, ठीक है। तो ये पीछे वाला पैर जो है क्या, वो तो कॉर्नर में आएगा। तो अगर इस लाइन को अगर आप यहाँ लेके जाएंगे और अगर इसमें जगह बच रहा होता तब आप पैर उसमें बना सकते थे, तब वो उसका प्रोपोर्शन ठीक आएगा, ठीक है। तभी जिस एंगल से इसको देखा जा रहा है उस हिसाब से पीछे का पैर नहीं दिखता है। अगर आप पैर देखना चाहते हैं पीछे का तो ये वाला प्लाई आपको कम दिखाना पड़ेगा, ओके। प्लाई कम दिखेगा तो नीचे का पैर ज़्यादा दिखेगा। और प्लाई जितना ज़्यादा दिख रहा है मतलब आप उतना ऊपर से देख रहे हैं, उतना पैर छुपता जाएगा, ओके। तो ये क्लियर रखना। अब अगर इसी टेबल को अगर आप साइड में आके देखें तब आपको क्या दिखता है, देखो ये क्या करना है आपको, इसका जो टेबल का मोटाई है वो ले लेना है। जैसा आपने देखा कि ट्राइंगल से ही सब बनता है, बस आपको सिर्फ आइडिया होना चाहिए। ये वाला जो लाइन है ये इस पॉइंट में चला जाएगा। फिर आपको क्या करना है, इस पैर के ही बराबर रखते हैं हम लोग, थोड़ा छोटा भी हो जाए तो चलेगा। पैर तो आप जितना बड़ा रखें वो तो अपने हिसाब से डिसाइड करना आप। पैर हो गया, ये भी हो जाएगा पैर। अब अब क्या करना है, आपको टेबल को काटना है। टेबल जो होता है थोड़ा लंबा होता है, तो इसको क्या करना है, सीधा काटना है, हॉरिजन काटना है, कभी भी ऐसे नहीं करना या ऐसे नहीं करना, ठीक है। हॉरिजन होना चाहिए, बिल्कुल सीधा स्ट्रेट एकदम। ऐसे टेबल को काटना है। जितना टेबल को लंबा रखना है आप उतना लंबा स्केल को कर दो, चढ़ा दो, ये हो जाएगा कट। अब इधर का जो पैर है वो भी दिखेगा, लेकिन पैर दिखेगा तो क्या होगा, इस वाले कॉर्नर से यहाँ लेके जाना है पहले लाइन, और उसके बीच में आपको कर देना है एडजस्ट। ये पहले लाइन चला जाएगा यहाँ, ओके। अब यहाँ आ जाएगा इसका पैर, ठीक है। अगर ये दोनों पैर लंबा होता तो ये वाला और लंबा होता, ओके। अब देखो इस टेबल में इधर का पार्ट दिख रहा है, तो अगर इधर का पार्ट दिख रहा है मतलब एक टेबल का दो भाग दिख रहा है, एक ये और एक ये, इसलिए पैर भी दो पार्ट में दिखेगा। इधर वाला पैर क्या होगा, ये दिखेगा, और इधर वाला क्या होगा, ये पहले का दिखेगा, ठीक है। इधर वाला भी ये दिखेगा।
ओके, इसको कर देते हैं स्केच ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। अब पीछे का लाइन का कोई काम नहीं, इसको हटा दो। आप चाहे आप इस तरह से बेड बना रहे, टेबल बना रहे, जो भी बना रहे, एक्यूरेट आया प्रोपोर्शन। ये वाला पैर जितना लंबा होगा ये उतना बढ़ता, ठीक है, साइज के हिसाब से। अब ये पीछे जा रहा है इसलिए ये छोटा हो रहा है, ठीक है, कहीं ना कहीं वो पीछे की तरफ वो पतला दिखेगा, इसीलिए। सेम इसको भी लेते हैं आप लेफ्ट साइड से, पहले ये कर दिया। अब ये पॉइंट में इसका जो टेबल का मोटाई है, पहले तो इस लाइन को आपको लेके जाना है यहाँ, और टेबल को पहले काटना है कि आपको इतना रखना है टेबल को। देखो थोड़ा सा टेढ़ा काट दिया मैंने, हॉरिजन पर नहीं आया, ये आएगा सही। पैर जो है सबका एक ही हाइट में रखते हैं हम लोग, क्योंकि वही टेबल है। इसको बनाने के बाद अभी मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझाऊंगा आप लोगों को, इसलिए स्किप मत करना वीडियो को। ये हो जाएगा। अभी इस पैर को लेके जाना है पॉइंट में, और ये वाला जो पैर है यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। अब इधर वो दिख रहा था राइट साइड, दूसरा भाग इसका राइट साइड वाला दिख रहा था, इसलिए पैर हम लोग राइट साइड जोड़े। अब लेफ्ट साइड वाला दिख रहा है तो लेफ्ट साइड जोड़ेंगे, ओके। ये वाला ऐसे, और ये कैसा होगा, ये बिल्कुल ऐसे कि ये यहाँ जाना चाहिए, पॉइंट में जाना चाहिए ये वाला, ठीक है। अब ये वाला लेफ्ट साइड दिखेगा, लेकिन इसका ये वाला राइट साइड दिखेगा क्योंकि ये दूर वाला है, और ये जाएगा हॉरिजन पर। अब इसको कर देते हैं स्केच, और पीछे वाले लाइन को कर दो इरेज। अब देखो एक टेबल जो है वो आपको तीन तरह से दिखाना है, बनाना है। सीखने का मतलब ये नहीं कि सिर्फ इस तरह से बना दिया आपने। अगर इस टेबल को चाहे तो थोड़ा सा इसका हम लोग ले सकते हैं, थोड़ा बड़ा कर सकते हैं इसका प्लाई को। सामने से ये कट गया है, ठीक है, तो यहाँ तीन तरह से मैंने टेबल को दिखाया है। आप फ्रंट में हो, आप साइड में हो, इधर भी आप साइड में हो। टेबल कभी भी बनाना, देखो ये जो है ना, ये बाहर थोड़ा सा निकला हुआ होना चाहिए, पैर जो है थोड़ा अंदर होगा। और अगर सामने से बना दोगे, सटा के बना दोगे, वो डब्बा जैसा हो जाएगा। पकड़ने के लिए जगह भी तो चाहिए टेबल में, पकड़ने के लिए जगह बनता है, ठीक है। ये जब तक बाहर नहीं निकलेगा तब तक ये आपके तरफ भी इधर भी नहीं निकलेगा, क्योंकि आप अगर पैर में सटा दोगे तो, उसलिए कभी भी वैसे नहीं बनाना, ठीक है। किसी भी चीज़ को Draw करते हो उसको दो तीन तरफ से बनाने का सीखो पहले, तो आपका धीरे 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 Drawing ना एंगल जो है वो मजबूत होने लगेगा। और अगर आप इस चीज़ में स्टडी नहीं करेंगे तो आपको हमेशा कंफर्टेबल आप रहेंगे फ्रंट वाले चीज़ों को बनाने में, चाहे वो एक पोर्ट्रेट बना रहे हैं, चाहे वो स्टिल लाइफ बना रहे हैं। हमेशा आपको आप ढूंढते रहोगे रेफरेंस कि सामने से देखने वाला चीज़ हमको चाहिए, कोई थोड़ा सा एंगल हो तो, क्योंकि आपसे गड़बड़ हो रहा है, ठीक है। तो उसको स्टडी करो, ओके। इसलिए मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ मैं वो दो तीन तरह से आप लोगों को दिखाता हूँ। आपको तीनों एंगल में पहले खड़ा करता हूँ, तीनों जगह में खड़ा करता हूँ, फिर मैं उसको उसके तरह से दिखाता हूँ कि जब आप यहाँ थे तो कैसा देख पाएँ, जब आप यहाँ से यहाँ आए तो कैसा देख पाएँ, और जब यहाँ से यहाँ आए तो कैसा देख पा रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरह Step by step सीखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना, आपको रेगुलर वीडियो मिलता रहेगा और आप बहुत अच्छे से Drawing स्केचिंग सीख सकते हैं। अगर आपको मेरा online classes भी ज्वाइन करना है तो आप लोग मेरा Class ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तीन महीने के लिए मैंने Drawing स्केचिंग कोर्स एक डिज़ाइन किया है जो Beginners के लिए है, जिसमें पंद्रह सौ निन्यानवे फ़ीस है। तीन महीने में सिर्फ एक ही बार आपको फ़ीस पेड करना है, बाकी आप Basic से लेकर एडवांस लेवल तक बहुत अच्छे से Drawing स्केचिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। और चैनल को ज़रूर सपोर्ट बनाए रखना ताकि वीडियो बनाने में थोड़ा मोटिवेशन मिले, थोड़ा मज़ा आए। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं कल के वीडियो में, ठीक है, बाय।